हेलो ब्यूटीफुल पीपल कैसे हैं आप सब? सो, मैं आज आपके लिए रिव्यू लेके आई हूँ चीकू का मिक्स्ड फ्रूट toothpaste के ऊपर जो कि आप 12 मंथ से लेके सिक्स इयर्स तक के बच्चे यूज़ कर सकते हैं। सो, मेरी बेबी थ्री प्लस है। सो, मैंने उसको ये वाला परचेज़ करके रिसेंटली दिया है। सो, इसका रिव्यू मैं आपको इस वीडियो में ज़रूर दूँगी। सो, इस पर लिखा है कि ये जो है मिक्स फ्रूट है। सो ऑब्वियसली बच्चों को फ्रूट का जो टेस्ट होता है बहुत पसंद आता है। इसमें और भी फ्लेवर्स अवेलेबल है आप चेक कर सकते हो मार्केट में। और यहाँ लिखा है नो फ्लोराइड जो कि toothpaste में अगर ना हो तो बच्चों के लिए बहुत अच्छा है। उनके दांत जो दांत के लिए बहुत अच्छा है तीत के लिए जो remove plaque without damaging the enamel जो एनिमल होता है जो लेयर होती है तीत की वो डैमेज किए बिना ये toothpaste जो है काम करता है। नाउ यहाँ लिखा है helps in preventing dental cavities जो भी है बच्चों को ऑब्वियसली मीठा बहुत ज़्यादा पसंद होता है मैक्सिमम बच्चों को तो कैविटी की प्रॉब्लम होती है तो toothpaste जो होता है अच्छा चूज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि उनके डेंटल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो भी वो खाएँगे ऑब्वियसली पेट में जाएगा अगर वो कुछ भी गंदा खा रहे हैं या फिर दांत में जर्म्स है तो वो पेट में जाके इन्फेक्शन पैदा कर सकता है और उनकी हेल्थ ख़राब हो सकती है इसलिए डेंटल केयर बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ सो ट्वेल्व मंथ्स के ऊपर के बच्चों को तो toothpaste ज़रूरी है, कोई भी toothpaste आप अपनी मर्ज़ी का ले सकते हो और टूथब्रश करवाना बहुत ज़रूरी है, उनको ये आदत डालना बहुत ज़रूरी है सो that वो सेफ़ रहें। नाउ यहाँ पे जो लिखा है कि आपको सारे जो इंग्रेडिएंट्स के जो लिस्ट है सब कुछ मेंशन्ड है सो आप इस पर चेक करके ले सकते हो। और इसकी जो प्राइस है वो है one hundred and seventy nine rupees इसकी क्वांटिटी है फिफ्टी ग्राम्स की। आप डिस्काउंटेड प्राइस हमेशा ऑनलाइन चेक कर सकते हो, मार्केट में जाओगे तो आपको जो है वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ में भी शायद कुछ डिस्काउंट अवेलेबल है। नाउ बात करेंगे कि इसके फ्लेवर की और ये कैसा है और मेरी बच्ची को कितना पसंद आया और नहीं। सो, उसने थोड़ा सा ही यूज़ किया, अगर आप देख सकते हो तो तीन चार दिन ही इसको यूज़ किया उसने, लेकिन इसका फ्लेवर जो है ना उसको बहुत पसंद आया। द रीज़न बिहाइंड मैंने भी टेस्ट किया तो बहुत ही ज़्यादा फ्रूटी फ्लेवर है, सो बच्चों को पसंद आता है ये। सो, आराम से वो लोग बिना नखरा किए बिना परेशान किए आपको ये यूज़ करेंगे। और सो, ये है वो, ये रहा इसका रिव्यू जो कि toothpaste अगर आप चाहते हो तो आप इसे परचेज़ कर सकते हो। तो और एक toothpaste है जिसका रिव्यू मैं इसमें देना चाहती हूँ जो कि है मामा अर्थ का toothpaste. सो, इसका रिव्यू मैं इसलिए दे रही हूँ बिकॉज़ ये रिव्यू के लिए बिल्कुल रेडी है। मैंने यहाँ तक इसको आ, मेरी बेटी ने यहाँ तक यूज़ किया है। सो, इसका ये जो है मामा अर्थ के प्रोडक्ट्स मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने इसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं। सो, ये जो toothpaste है ना ये भी S L S fluoride free है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल है और ये भी फ्रूट पंच toothpaste है। सो, ये सोच के मैंने परचेज़ किया था। ये ट्वेल्व मंथ्स के ऊपर के बच्चे यूज़ कर सकते हैं। नेट कंटेंट इसकी फिफ्टी ग्राम से, ये भी काफ़ी ज़्यादा फ्लेवर्स में अवेलेबल है। नाउ ये cruelty free and vegan and completely vegan product है और सेफ़ फॉर चाइल्ड। आप इसकी जो प्राइस है वन फोर्टी नाइन रुपीज़ है। इसकी प्राइस जो है चीकू के toothpaste से थोड़ी सी कम है और इसकी भी क्वांटिटी जो है फिफ्टी ग्राम्स की है। और इस पर भी सारे इंग्रेडिएंट्स मेंशन्ड है और सब कुछ अवेलेबल है, सब कुछ सही है। लेकिन एक चीज़ जो है प्रॉब्लम है, ये वाला जो toothpaste का टेस्ट। सो, ये इतना यूज़ कर लिया उसने, लेकिन मुझे तब तक भी आ, समझ में नहीं आया कि जब भी ब्रश करवाने लेके जाते थे तो वो हमेशा ही चिड़चिड़ी हो जाती थी, उसको पसंद नहीं आता था। तो बहुत टाइम के बाद मैंने रियलाइज़ किया, जब मैंने खुद इसको थोड़ा सा टेस्ट करके देखा तो इसकी टेस्ट बिल्कुल बकवास है। तो इसका टेस्ट जब हम लोग को ही पसंद नहीं आ रहा तो बच्चों को तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। तो मैं यही बोलूँगी कि अगर आप यही आ, मतलब toothpaste आप ट्राई करना चाहते हो ममाअर्थ का तो बिल्कुल कर सकते हो, बट दूसरा फ्लेवर आप चेक कर सकते हो। लेकिन ये वाला जो फ्लेवर है इसमें ज़्यादातर बच्चों को शायद टेस्ट पसंद ना आए। सो ये रहा इसका रिव्यू। सो uh, so, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो please like share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।